तो फ्रेंड्स आज कोमल की रसोई में मैंने एक ऐसी मिठाई बनाई है जो की बिल्कुल इंस्सेंट है और सिर्फ घर के रखे हुए सामान से बनी हुई है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यहां पर सबसे पहले हम लेंगे एक कढ़ाई कढ़ाई में मैंने गैस को ओन कर लिया है ओन करने के बाद मैं एक कप चीनी कर डालूंगी यहां पर और स्टार्टिंग में मैंने यह कप सेट कर लिया है उसके बाद एक कप पानी डालूंगी उसी कटोरी से मैंने पानी डाला है जिस कटोड़ी से मैंने यहां पर चीनी डाले थी दोनों चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे चीनी को हम इतना मिक्स करना है कि बस चीनी पानी में गुल जाए हमें कोई चाशनी यहां पर प्रिपेर नहीं करनी है चीनी पानी में गुल चुकी है और इसके बाद अब उसके बाद एक पिंच में डाले इसमें यलो फूड कलर और यलो फूड कलर डालने के बाद अच्छी तरह से हम अपनी शुगर सिरप को मिक्स करेंगे और देखिए जब इस तरह से यह अच्छी तरह से चीनी मिक्स हो जाए और मैं आपको दिखाती हूँ जैसी यह चिप इसको ओफ कर देंगे यह को आफ करने के बाद इसको थंड़ा होने के लिए छोड देते हैं इतना चलते हैं हम अपने दूसरी प्रोसेस के तरफ हमें अपिस लरी बनानी है उसके लिए में यहां पे दो चमच फ्रेश मलाई लूँगी आपको भी फ्रेश मलाई ही लेनी है एक दो दिन की मलाई भी नहीं ले सकते हो, आज सुबा की ही लेनी हैं, इसके बाद में इसमें डालोंगी चार चमच मिल्क पाउडर, हमने यहां पे कोई मावा, कोई पनीर, कोई condensed milk यहां पे यूज नहीं कर रहे हैं, तो इसलिए जरूरी है है टेस्ट के लिए, इसके बाद म और कम भी कर सकते हो लेकिन मैंने चार चमच मिल्क पाउडर लिया है तो मैं चार चमच ही डैसिकेटिड कोकोनट ले रही हूँ सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और देखे जब आप इसको मिक्स दरोगे तो डैसिकेटिड कोकोनट है वो मलाई को अपने अंदर अच्छे से अब्जौच कर लेगा तो आपको यहां पे थोड़ा गाड़ा लगेगा थो आप इसमें थोड़ा सा दूद ray कर सकते हो अगर आपको सही लगे तो वैसे मैं यहां पर जो मेरी मलाई बची हुई थी उसी को यांड़ कर रही हूँ और इसके बावजूद भी अगर आपको लगेगा कि यह थोड़ा अभी भी गाड़ा है तो आप इसमें डूद दो से तीन चम्मच यहां पे डाल सकते हो क्योंकि हम एक दम गाड़ा पेस्ट नी चाहिए हमें थोड़ा रनिंग कंसिस्टेंसी में चाहिए जिससे यह इजीली स्प्रेड हो जाए या निकी इजीली फैल जाए एक दम गाड़ा आप ले लोगे इसको तो इसको फैलने में दिक्कत आएगी हम जो डेजर्ट यहां पे रेडी करेंगे उसको बनाने में हमें परिशानी हो जाएगी तो मेरको यहां पे अभी यह गाड़ा लग रहा है आप भी देख सकते हो कि अच्छे से सोख लिया है मलाई को डैसिकेटिव ओकोनट ने तो मैंने आपे दो से तीन चमच मिल्क का इस्तमाल कर लिया है आप यहा करेंगे में रहे हैं छोई उनको भी चीज दिखे और इस तारह के रैसे पी जो भी बना सके और चैनल बनाई आए तो चैनल को सब्स्राइब जरूर कर है और जब आप चैनल को सब्स्राइब कर देते हो तो हमें नहीं नहीं वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलका है अगर आप चाकु से करोगे तो नहीं हो पाएगा तो आपको कोई ग्लास लेना है किनारे वाला उससे आपको कट कर लेना है अब इसके ओपर जो हमने स्कलरी रेडी करी ती उसको हम यहां पे स्प्रेड कर देंगे ब्रेड श्लाइस के ओपर अच्छे से और मैंने इसमें मिल् तो इतना जादा मीठा हो जाएगा इसलिए मैं इहां पे इसको चीनी बिल्कुल भी इस्तमाल नहीं करिए इसके अंदर आप दूसरी स्लाइस लेंगे ब्रेड का इसके ओपर डाल देंगे और जो हमने शुगर सिरा प्रेडी कर लेंगे और आपको ध्यान रखना है कि इस प इसके बाद आप इसके उपर हलका साफ पूड गलर का लगा दीजिए और इसको मैंने यहां पर डेकोरेट कर दिया है जिसी की देखने में सुंदर लगे थोड़ी सी ड्राइफ रूट से अगर आप चाहों तो ऑप्शन लेड्राइफ और आपको और मन नहीं है ड्राइफ बंस लगातने तो आप मत लगा कोई बात नहीं आप इसको दीन रख सकते और इतनी डिलीजिस और इतनी टेस्ट बन верх है कि एltish कि drev से अपने सारे पीसिस रड़ी कर लेने हैं और उसके बाद इसको प्रीज में रख दोगे और नारियल के बुरादे में लपेट दोगे तो फिर जो एक्सर चाशनी होगी वो नारियल का बुरादा सोख लेगा तो इतनी जल्दी ये सॉफ्ट नहीं हो पाएगी और देखिये मे सब्सक्राइब तो आप भी इसको बनाइए खाये खिलाइए और इंजोई कीजिए और अपने एक्सपिरियेंस में जरूर शेयर कीजिएगा ये आपको मेरी रेसिपीस कैसे लगती है अच्छी लगती है या बुरी लगती है कमेंट करके मुझे बताएगा जरूर एक तो आ अच्छी आपको मेरी आने वाली हर नहीं वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें बाइटरा स्यू सुन पर नेक्स वीडियो